हेलो आज मैं आपको बताऊंगी वेक चाउमीन बनाने का एक बहुत ही आस्तान तरीका इसका टेस्ट बिलकुल रेस्टरांट वाला होगा लेकिन सबसे पहले आप प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर ले तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारे रेसिपी को बनाना सबसे पहले एक बरतन में जितनी नूडल्स ली है उसका चार गुना पानी डाले जैसे मैंने यहां आदा किलो नूडल्स ली है मैंने दो लीटर पानी डाला है अब पानी को उबलने दे जब पानी उबल जाए तो उसमें दो टेवस्पून ओईल थोड़ा सा नमक और दो को चल भी रही है और नूडल्स अभ पक गई है हम इन्हें छाम लेंगे एक बाह ठंडे पानी से भी नूडल्स को दो ले इससे हमारी नूडल्स टूटती नहीं है अब एक कढ़ाई ले स्काराईए है चावमीन बनाने के लिए लोहे की कड़ाई ही रेकुमेंट की जाती है अब तेल एड़ करें मैंने यहां आदा किलो नुर्फ के लिए दो कड़्छी तेल डाला है जब तेल गरम हो जाए तो उसमें चार से पांच कली बारेक कट हुआ लसन एड़ करें और तीन बारेक लंबे कटे हुए प्यास डालें इनहीं गोल्डन ब्राउन होने तक भूनी अब बारेक लंबी कटे हुई दो शिम्ला में चार बारेक कटे हुई हरी मेंच और धायतों ग्राम कटी हुई औरेंज गाजर एड़ करें गाजर को कसना बहुत ही आसान होता है और इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है हम इसमें आधा छोटी चम्मच अजीनो मेटो भी एड़ करेंगे इससे चाउमिन का टेस्ट बहुत ही उभर कर आता है अब तेन टेबल स्पून टेमेटो सॉस ग्रीन चिली सॉस रेड चिली सॉस और तेन ही टेबल स्पून सोया सॉस आड़ करें मैं यहां थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी एड़ कर रही हूं आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं आप दो नीम्बू का रस आड़ करें मैंने विनेगर की जगा यहां पे नीम्बू का रस लिया है और स्वाद अनुस्तार नमक एड़ करके मिक्स करें अब टाइम है नूडल्स आड़ करने का नूडल्स आड़ करें और मिक्स करें हमारी बहुत ही टेस्टी इजी होमेड वेच चाउमिन अब रेडी है आप भी इसे बनाएए इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा बिल्कुल रेस्टरांट वाला आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगने पर उसे लाइक, शेर और कमेंट भी करें थैंक यू